हेलो नमस्ते, welcome to ETC online. आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास एट का chapter number second, the tsunami. So chapter start करने से पहले मैं आप लोगों को Tsunami के बारे में बता देता हूँ। Tsunami एक बहुत बड़ी लार्ज और पावरफुल वेव होती है जो कि समुद्र के नीचे होने वाले अर्थक्वेक की वजह से आती है, यानी भूकंप की वजह से आती है। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर 2004 में एक Tsunami Thailand और इंडिया के कुछ पार्ट्स जैसे कि अंडमान और निकोबार आइलैंड्स और तमिलनाडु के कोस्टल एरियाज को इफेक्ट किया था। यहाँ पे इस चैप्टर में हम लोग कुछ स्टोरीज के बारे में पढ़ने वाले हैं जो करेज और सर्वाइवल की है, यानी साहस और Tsunami से हिट होने के बाद जिंदा बचने की है। और क्या एनिमल्स को पहले ही पता चल जाता है कि Tsunami आने वाली है? तो यहाँ पे कुछ स्टोरीज है जो हमें बताती है, एक्चुअली उन्हें पता चल जाता है। चलिए बिना देरी के हम लोग करते हैं चैप्टर का Animated video स्टार्ट। सो सबसे पहली स्टोरी हमारे पास है अंडमान एंड निकोबार आर्कीपेलागो से। आर्कीपेलागो बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स का एक ग्रुप होता है। इग्नेशियस एक मैनेजर था कोऑपरेटिव सोसाइटी जो कि कच्छल में थे। उसकी वाइफ एक दिन मॉर्निंग में सिक्स ए एम उसको अर्थक्वेक फील होता है, यानी भूकंप के झटके फील होते हैं, तो उसकी वाइफ सुबह सुबह उसे जगाती है। इग्नेशियस अपना टेलीविजन नीचे रखता है और सारे के सारे लोग बाहर भाग कर आ जाते हैं। जब भूकंप के झटके रु-, बंद हो जाते हैं तो वो दिखता है कि समुद्र अब ऊपर की तरफ उठ रहा है और इसी कंफ्यूजन में उसके जो दोनों बच्चे होते हैं उसमें से एक उसकी मदर का फादर का हाथ पकड़ता है, यानी उसके नाना का हाथ पकड़ता है, और दूसरा बच्चा अपने मामा का हाथ पकड़ के ऑपोजिट डायरेक्शन में भाग जाते हैं। उसके बाद उसको कभी भी अपने बच्चे दिखाई नहीं दिए, उसकी वाइफ भी बह कर चली गई थी इसी पानी में। सिर्फ तीन दूसरे बच्चे जो उसके साथ में आए थे उन्हीं लोगों को बचाया जा सका। संजीव, जो कि निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड्स के कचल आइलैंड में एक पुलिसमैन था, उसने किसी तरह से अपने आप को, अपनी वाइफ को और अपनी बेबी डॉटर यानी अपनी बेटी को तो बचा लिया, लेकिन थोड़ी देर बाद में उसे अपने गेस्ट हाउस कुक की वाइफ की चिल्लाहट सुनाई देती है, चीख सुनाई देती है। संजीव सीधा पानी में जाता है उसको बचाने के लिए, लेकिन दोनों पानी की वजह से बहकर दूर चले गए थे। एक थर्टीन ईयर ओल्ड गर्ल थी, यानी एक तेरह साल की एक बच्ची थी जिसका नाम मेघना था, वो भी अपने पेरेंट्स और सेवेंटी सेवन दूसरे लोगों के साथ बहकर चली गई थी। दो दिन वो पानी में ही तैरती रही, एक लकड़ी के दरवाजे के ऊपर पानी में दो दिन तक वो तैरती रही। ग्यारह बार उसके ऊपर से हेलीकॉप्टर्स गए थे, उसने उन्हें इशारा भी किया, लेकिन किसी हेलीकॉप्टर ने उसको नहीं दिखा। किसी तरह से एक बहुत तेज लहर आती है और वो उसको किनारे पर लेकर आ जाती है, जिससे वो बच सकी। एल्मस जावेद, जो कि एक ten year old school girl थी, पोर्ट ब्लेयर में कार्मल कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ती थी और वहीं भी उसके फादर का एक पेट्रोल पंप भी था। उसकी मदर जिन-, जिनका नाम था राहिला, उनका घर नानकौरी आइलैंड में था। ये फैमिली वहां पे Christmas सेलिब्रेट करने के लिए गए थे। जब सुबह सुबह भूकंप के झटके आए तो पूरी फैमिली सो रही थी, सिर्फ एल्मास के जो फादर थे, एल्मा के जो फादर थे, उन्होंने देखा कि समुद्र का पानी ऊपर की तरफ उठ रहा है और वो समझ गए कि तुरंत ही अब जो वाटर है वो ग्रेटर फोर्स के साथ में रश बैक करेगा, यानी वापस आएगा। उन्होंने सब लोगों को उठाया और एक सेफर प्लेस पे भागकर चले गए।
जब वो भागकर जा रहे थे तो उसके ग्रैंडफादर के सिर पे किसी का सिर टकराता है और वो नीचे गिर जाते हैं। उसके फादर ग्रैंडफादर को बचाने के लिए जाते हैं और उसी समय पहली जायंट वेव आती है, यानी बहुत बड़ी लहर आती है और दोनों को बहा कर लेकर चली जाती है। एल्मा की मदर और दूसरी आंट एक कोकोनट ट्री को पकड़ के खड़ी रहती है और एल्मा को बुला रही होती है। तभी एक दूसरी ओर वेव आती है और बहुत बड़ी लहर आती है और उस पेड़ को जड़ से उखाड़ देती है और वो लोग भी वहां से बहकर चले जाते हैं। एल्मा ने देखा कि वहीं पे एक लकड़ी का बहुत बड़ा सा लट्ठा बह रहा है, वो उसके ऊपर चढ़ जाती है और वहीं पे बेहोश हो जाती है। फिर जब वो उठती है तो वो देखती है कि वो कमोर्टा के एक हॉस्पिटल में है। वहां से उसे पोर्ट ब्लेयर में लेकर आया गया। छोटी सी बच्ची आज भी कभी उस इंसिडेंट के बारे में किसी से बात करना नहीं चाहती, क्योंकि आज तक भी वो ट्रॉमेटाइज्ड है। अब हमारी एक नई स्टोरी स्टार्ट हो रही है, मतलब सेकंड स्टोरी स्टार्ट हो रही है, जो कि है Tilly स्मिथ के बारे में। Tilly स्मिथ जो कि एक ब्रिटिश स्कूल गर्ल है और उसने बहुत सारी लाइफ को बचाया जब उसने देखा कि Tsunami Thailand के फुकेट बीच पर आ रही थी। हालांकि उसको बहुत सारे अवार्ड्स मिले, लेकिन फिर भी उसके पेरेंट्स उसको अलाउ नहीं करते कि कोई भी उसका इंटरव्यू ले, टेलीविजन पे उसका इंटरव्यू दिखाए और उसे हीरोइन के रूप में पेश करे। तो यहाँ पे हम जो स्टोरी पढ़ने वाले हैं ये Thailand की एक लड़की की स्टोरी है। साउथ ईस्ट इंग्लैंड की एक स्मिथ फैमिली अपना Christmas सेलिब्रेट करने के लिए सदर्न Thailand के बीच रिसोर्ट पे जाती है। Tilly स्मिथ जो कि एक ten year old school girl है और उसकी सिस्टर सेवन ईयर्स की थी, उनके पेरेंट्स का नाम था पेनी और कॉलिन स्मिथ। 26 दिसंबर 2004 की बात है जब Tsunami वेव्स अपने रास्ते में चल रही थी, मतलब रास्ते में आ रही थी। उससे पहले एक बहुत बड़ा अर्थक्वेक आता है। धीरे धीरे उस आइलैंड पे पानी आता जा रहा था और आइलैंड छोटा छोटा होता जा रहा था। अब पेनी स्मिथ को तो पता भी नहीं चलता कि एक्चुअली हो क्या रहा था, वो समझ ही नहीं पा रही होती है। लेकिन Tilly स्मिथ इस बात को समझ जाती है क्योंकि अभी दो दिन पहले ही, सॉरी दो वीक पहले ही उसने जियोग्राफी का एक लेसन पढ़ा था जिसमें उसने Tsunami के बारे में पढ़ा था और वो समझ जाती है कि कुछ ना कुछ यहाँ से तो गड़बड़ है। और Tilly देखती है कि धीरे धीरे समुद्र का लेवल बढ़ रहा है और धीरे धीरे वो फॉर्म क्रिएट करता जा रहा है, यानी फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है, बबल और whirlpool में क्रिएट कन्वर्ट होता जा रहा है। उसे याद आ जाता है कि उसने क्लास में Tsunami का एक वीडियो देखा था, Tsunami का वीडियो जिसने हवाई आइलैंड को 1946 में हिट किया था और उनके जियोग्राफी टीचर ने उन्हें वो वीडियो क्लास में दिखाया था, Tsunamis के बारे में भी बताया था कि Tsunami जमीन के नीचे, समुद्र के नीचे जो अर्थक्वेक होता है उसकी वजह से आती है, वॉल्केनो की वजह से आती है या फिर लैंडस्लाइड की वजह से आती है। और Tilly बुरी तरह से अपनी फैमिली पे चिल्लाने लग जाती है और बोलने लग जाती है कि यहाँ से बाहर निकलो। हालांकि फैमिली को तो कुछ भी समझ में नहीं आता, लेकिन उसको इतना डरा हुआ देखकर सब लोग समझ जाते हैं कोई ना कोई तो गड़बड़ है और सारे के सारे लोग वहां से बाहर निकल जाते हैं। उसके पेरेंट्स Tilly को लेकर बाहर निकल जाते हैं बीच से।
और उनके साथ बहुत सारे लोग जो कि बीच पे ही एक्चुअली सेलिब्रेशन कर रहे थे, सेलिब्रेट कर रहे थे, वो भी उनके साथ बाहर भाग कर आ जाते हैं और वो सारे के सारे लोग होटल पे जाते हैं और थर्ड फ्लोर पे जाके शरण ले लेते हैं। वो बिल्डिंग तीन बार हिट होती है Tsunami वेव से, लेकिन फिर भी समहाउ वो सर्वाइव कर लेती है। इसके बाद में स्मिथ को वो लोग जो बच गए थे Tsunami वेव से, वो लोग thank करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों ने अपनी फैमिलीज को भी लूज कर दिया था। जब Tilly वापस अपने स्कूल में जाती है तो वो अपने क्लासमेट्स को अपनी इस टेरिफाइंग टेल के बारे में बताती है, इस डरावनी कहानी के बारे में बताती है। और सेकंड स्टोरी हमारी यहाँ पे एंड हो जाती है। अब हम लोग बढ़ रहे हैं थर्ड स्टोरी के बारे में, जिसमें एनिमल्स के बारे में बात की गई है कि उनके अंदर एक सेंस होता है किसी भी नेचुरल कैलामिटी को पहले से ही ढूँढने का या पता लगाने का। जब इंडिया और श्रीलंका में Tsunami आई थी, उससे पहले जितने भी वाइल्ड और डोमेस्टिक एनिमल्स थे, यानी जितने भी जंगली और पालतू जानवर थे, उन सबको पता चल गया था कि अब क्या होने वाला है और वो सारे के सारे लोग एक सेफ जगह पे पहुँच गए थे। जितने भी आई विटनेस है, मतलब जिन लोगों ने अपनी खुद की आँखों से देखा है, वो लोग बताते हैं कि जो एलिफेंट्स थे वो चिल्लाने लग गए और चिल्लाकर वो एक हायर ग्राउंड पे जाकर चले गए। जितने भी डॉग्स थे वो घर से बाहर आने से मना कर दिया। फ्लैमिंगोज अपने लो लाइंग ब्रीडिंग एरियाज को छोड़कर चले गए और जू एनिमल्स अपने शेल्टर्स में चले गए और कितना भी फोर्स करने के बाद में वो बाहर ही नहीं आए अपने शेल्टर से। बहुत सारे लोगों को तो ये मानना है कि एनिमल्स में एक सिक्स सेंस होता है जिससे उन्हें ये पता चल जाता है कि अर्थ कब शेक करने वाली है, यानी कब अर्थ पे भूकंप आने वाला है। इनफैक्ट कुछ एक्सपर्ट्स है जो ये बिलीव करते हैं कि एनिमल्स की हियरिंग एबिलिटीज ह्यूमन से बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड होती है और इसलिए वो अर्थ की छोटी से छोटी वाइब्रेशन को भी सेंस कर पाते हैं और उसे फील कर पाते हैं और आते हुए डिजास्टर को इजीली सेंस कर लेते हैं ह्यूमन से काफ़ी लंबे टाइम पहले ही। देखिए, हम लोगों को एनिमल्स के सिक्स सेंस के बारे में तो पता नहीं है कि उनमें सिक्स सेंस होता है या फिर नहीं होता, लेकिन फैक्ट ये है कि Tsunami की वेव्स ने जब हिट किया था इंडियन ओशन से, जब Tsunami की वेव्स ने हिट किया था तो लगभग आसपास की एक दर्जन कंट्रीज में एक लाख पचास हजार लोग मारे जा चुके थे, यानी डेढ़ लाख लोग मारे जा चुके थे। लेकिन बहुत ही कम एनिमल्स थे जिनको डेड रिपोर्ट किया गया, यानी जिनकी मौत की पुष्टि हुई। इंडिया के भी कुडालोर कोस्ट पे जहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ पीपल पैरिश हो गए, यानी बहुत सारे लोग मर गए, बफेलो, गोट्स और डॉग्स, इनको कोई भी नुकसान ही नहीं पहुँचा। श्रीलंका के याला नेशनल पार्क में बहुत सारी वैरायटी के एनिमल्स रहते हैं, एलिफेंट्स, लेपर्ड और बर्ड्स की 130 स्पीसीज वहाँ पे रहती है। 60 विजिटर्स वहाँ से वॉश अवे कर गए, यानी 60 विजिटर्स वहाँ से बहकर चले गए पतंगला बीच से, जो कि पार्क के अंदर है। लेकिन एक भी जानवर की लाश का पता नहीं चला, क्योंकि जानवर मरे नहीं थे, सिर्फ दो वाटर बफेलोस का पता चला जो मर चुकी थी। कुछ लोगों ने तो ये भी बताया जो कि आई विटनेस थे कि जब Tsunami हिट करी थी उससे करीब एक घंटे पहले याला नेशनल पार्क में उन्होंने तीन एलिफेंट्स को देखा जो कि चिल्लाते हुए पातंगला बीच से चिल्लाते हुए जो कि भागकर जा रहे थे।
एक श्रीलंकन जेंटलमैन है जो कि कोस्ट पे ही रहता है और उसने बताया कि उसके दो डॉग्स उस दिन डेली रन के लिए बीच पे गए नहीं। जनरली मैं उन्हें बीच पे लेकर जाता था हमेशा उनको घुमाने फिराने के लिए, लेकिन और बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड भी वो होते थे, लेकिन उस दिन वो बीच पे गए नहीं, उन्होंने मना कर दिया। मतलब कितना भी मैंने फोर्स किया लेकिन वो बीच पे गए नहीं और इसी वजह से शायद उन लोगों ने अपनी लाइफ भी बचा ली, साथ ही साथ मेरी लाइफ भी बचा ली। और इसी के साथ ये चैप्टर यहीं पे एंड होता है। आई होप आप लोगों को चैप्टर अच्छा लगा हो। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट, कमेंट, सजेशन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं, मैं ट्राई करूंगा आंसर करने की। और Instagram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, नया अकाउंट मैंने बनाया है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए have a good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।